पुलिस अफसर जेम्स बहुत ही मुंहफट व स्वार्थी था, उसकी हत्या हो जाती है। जासूस Mehul घटनास्थल की जांच करता है और वह जेम्स की तरफ से एक सुराग पाता है। वह सुराग सांकेतिक भाषा में था। Mehul उसे समझने में खुद को असमर्थ पाता है। आगे जांच में Mehul को तीन लोगों पर शक होता है और वह Mehul उनसे पूछताछ करता है। सफाई कर्मी वेद बोलता है कि मैं बाथरूम साफ कर रहा था, जेम्स सर मुझे हमेशा डांटते थे, पर मैंने कुछ नहीं किया। कैदी डॉन बोलता है, जेम्स सर बहुत मुंहफट और गुस्सैल व्यक्ति थे, वे हर किसी को जेल में डालना चाहते थे, पर मैंने उन्हें नहीं मारा। पुलिस अफसर रॉन ने कहा, मैं बाहर गया था, मुझे इस हत्या के बारे में कुछ नहीं पता। तब Mehul एक बार सुराग को देखता है और फिर संदिग्धों को देखता है और तुरंत हत्यारे को पकड़ लेता है। तो दोस्तों, क्या आप बता सकते हैं कि वेद, डॉन और रॉन में से किसने जेम्स की हत्या करी है? आंसर है वेद। वेद हत्या वेद ने की है।